आलू के पापड़ तो आपने बहुत तरीके से बनाए होंगे। आज हम आपके साथ आलू के पापड़ की एकदम न्यू और डिफरेंट रेसिपी शेयर करने वाले हैं। गारंटी है कि ये आपको बहुत ही पसंद आएगी। तो ये पापड़ बहुत ही पतले पतले से बनाकर आप इसको स्टोर करके साल भर रख सकते हैं। ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होते हैं और खाने में तो इसका जो टेस्ट है वो इतना अमेजिंग आता है ना कि आप इसको हर बार बनाना पसंद करेंगे। बहुत ही पतले से एकदम ट्रांसपेरेंट ये पापड़ बनकर तैयार हुए हैं ना। तो चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। वीडियो पसंद आएगी तो लाइक और शेयर, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो यहाँ पर हमने वन के जी आलू लिया है, जिसको हमने काफ़ी अच्छे से उबाल लिया है, यानी कि बॉयल कर लिया है। अब ठंडा करने के बाद इसका हम छिलका हटा लेते हैं और छीलने के बाद इसे हम मैश नहीं करेंगे, इसे हम कद्दूकस करने वाले हैं, यानी कि ग्रेट करने वाले हैं। आप चाहें तो आप एक मैसर की हेल्प से इसको मैश भी कर सकते हैं, लेकिन इसको हम ग्रेट कर रहे हैं। ग्रेट क्यों कर रहे हैं वो भी हम आपको आगे बताते हैं। तो चलिए सारे आलूओं को हम ग्रेट कर लेते हैं। तो ये लीजिए, सारे आलू काफ़ी अच्छे से ग्रेट हो चुके हैं। तो अब इसे हम साइड में रखते हैं और इसमें कुछ ऐड करने के लिए यहाँ पर हमने लिया हुआ है फ्रेश हरा धनिया, थोड़ी सी क्वांटिटी में हमने ली है हरी मिर्ची। तो इसे क्या करना है ना, इसे हमें पीस लेना है। मिर्ची हमने थोड़ी सी ज़्यादा ली है, आप इसकी क्वांटिटी कम भी कर सकते हैं, लेकिन ये थोड़ा सा तीखा अच्छा लगता है ना पापड़। तो अब इसको हमें पीस लेना है। तो इसमें हम पानी जो है वो बिल्कुल भी ऐड नहीं करेंगे, बिना पानी डाले इसको हमें दरदरा सा पीस लेना है। तो हमें इसकी बहुत ज़्यादा फाइन पेस्ट नहीं बनाना है। ये देखिए इस तरीके से दरदरा सा हमने इसको पीस लिया है। पानी का इस्तेमाल इसमें हमें बिल्कुल भी नहीं करना है। तो हमारा ये जो पेस्ट है वो रेडी हो चुका है। तो अब इसे ग्रेट किए हुए आलू में डाल देते हैं और इससे जो आलू का टेस्ट है ना वो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया आता है। एक चम्मच इसमें डालेंगे हम जीरा। आप इसमें भुने जीरे का पाउडर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें हम नमक डाल देते हैं। अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर देते हैं। तो आप इसका कलर देख सकते हैं। अब इसका जो कलर है ना वो एकदम ग्रीन दिख रहा है, जो कि काफ़ी अच्छा भी लग रहा है, है ना। तो बस थोड़ा सा हमें लेना है तेल। आप इसमें सरसों का तेल भी इस्तेमाल कर सकते हैं इस पापड़ को बनाने के लिए। और तेल को थोड़ा सा हाथों पे लगाना है, उसके बाद हमें इसकी बॉल्स बना लेनी है। तो इसकी जो बॉल्स है उसे हमें छोटी छोटी सी बनानी है, या फिर आपको जितना छोटा या बड़ा पापड़ बनाना हो उस हिसाब से आप इसकी बॉल्स को बना सकते हैं। और जो हमने आलू को ग्रेट किया है उससे क्या होता है, जो हमारे पापड़ बनते हैं ना उसमें थोड़े से आलू के जो टुकड़े होते हैं ना वो नज़र आते हैं। तो ये जो पापड़ है थोड़ा सा डिफरेंट लगता है खाने में, जो कि बहुत ही ज़्यादा टेस्टी भी लगता है। और आप चाहें तो आप इसको एकदम स्मूथ मैश भी कर सकते हैं। तो सारी बॉल्स को हमें इसी तरीके से बना लेनी है। ये देखिए, तो आप सोचिए ये आलू के पापड़ कितने ज़्यादा टेस्टी लगेंगे। तो चलिए अब यहाँ पर हमने एक प्लास्टिक सीट लिया हुआ है जिस पे हम पापड़ को बनाने वाले हैं। तो ये आलू के जो बॉल्स हमने बनाई है ना इसको रखेंगे और ये साइड से जो प्लास्टिक है इसको हम पलट देंगे। फिर इसको हल्का हाथों से फ्लैट करेंगे और उंगली की सहायता से इसको हम बढ़ाते जाएंगे। जितना पतला आपको पापड़ बनाना हो उतना पतला आप इसको बना सकते हैं। तो ये लीजिए, हमने बहुत ज़्यादा बड़े पापड़ नहीं बनाए हैं। तो सारे पापड़ को हम इसी तरीके से बना लेंगे और एक प्लास्टिक सीट पर हमने इसको इस तरीके से फैलाते जाना है।
आप चाहें तो आप इसको पंखे की हवा में भी सुखाएँगे ना तो एक दिन में काफ़ी अच्छे से ये सूख भी जाते हैं। तो इसी तरीके से हमें सारे पापड़ को बना लेना है, ये देखिए, और इसमें कोई भी प्रॉब्लम आपको नहीं आएगी। तो सारे पापड़ को हमने बना लिया है, अब इसको हम सूखने देते हैं और सूखने के बाद आप इसको साल दो साल स्टोर करके रखें, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होते हैं और खाने में तो ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो ये थोड़ा सा डिफरेंट है और यूनिक भी है, इसका जो कलर है वो भी काफ़ी अमेजिंग आता है। लेकिन हाँ, सूखने के बाद ये थोड़ा सा आपको काला नज़र आएगा, क्योंकि सूखने के बाद थोड़ा कलर तो चेंज हो ही जाता है, है ना। तो चलिए इस पापड़ को हम सूखने देते हैं और हम मिलते हैं इस पापड़ को सूखने के बाद। और अगर पापड़ की आप और भी वीडियो देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल पर बहुत सारी पापड़ की वेराइटी अपलोड है, आप एक बार चेकआउट ज़रूर कीजिएगा। वीडियो पसंद आएगी तो लाइक और शेयर भी कीजिएगा। तो ये लीजिए, सारे आलू के जो पापड़ हैं वो काफ़ी अच्छे से सूख चुके हैं और ये पापड़ कितने ज़्यादा पतले बने हुए हैं ये तो आप देख ही सकते हैं और कहीं से ये टूटे भी नहीं है, ना तो ये फटे हैं। इस पापड़ को बनाने में बहुत ज़्यादा आसानी होती है और इसका जो टेस्ट है वो तो बहुत ही अमेजिंग आता है। थोड़ा सा ये तीखा लगता है, डिफरेंट भी दिखता है और पापड़ की अपेक्षा ये देखिए तो है ना, इसको बनाने में बहुत आसान, बहुत ही बढ़िया सा ये पापड़ बनकर तैयार हुआ है। सुखाने के बाद आप इसको साल दो साल स्टोर करके रखें, ये बिल्कुल ख़राब नहीं होता है। हाँ, बीच बीच में आप धूप ज़रूर दिखाते रहें। तो चलिए आपको इसको हम फ्राई करके भी दिखा देते हैं। तो तेल को पहले अच्छा गर्म कर लें, फिर इस पापड़ को तेल में डाल दें और कुछ ही सेकंड के बाद आप देखेंगे कि ये पापड़ काफ़ी अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। ये देखिए, तो है ना बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग। तो प्लीज़ आई होप कि आपको आज की ये रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी और ट्राई करने के बाद आपको हमारी रेसिपीज़ पसंद आती हैं ना, तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा और हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। पापड़ की बहुत सारी रेसिपीज़ हमारे चैनल पर अपलोड है, तो प्लीज़ एक बार चेकआउट ज़रूर कीजिएगा और अपनी फैमिली और फ्रेंड के साथ शेयर भी कीजिएगा। तो चलिए हम मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ एक नए वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।